सब्सक्राइब कीजिए India Tech चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम देखेंगे कि हम अपनी वॉशिंग मशीन को क्लीन कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए हम एक मोड यूज करेंगे जो कि है Tub Clean, जो इसमें ऑलरेडी दिया हुआ है। तो इसके लिए हमें 3 स्टेप लेने पड़ेंगे। पहला, हम इसको हटा के क्लीन करेंगे। दूसरा, इसके अंदर जो फिल्टर है हम उसको क्लीन करेंगे जो यहाँ पे है, और तीसरा हम टब क्लीन करेंगे। तो पहला स्टेप है इसको क्लीन करना, इसके पीछे के होस को, क्योंकि इसके थ्रू इसमें पानी जाता है तो पानी में बहुत सारी गंदगी होती है, मिट्टी होती है, तो वो इसमें आ सकती है। तो चलिए हम इसको खोल लेते हैं। और ये देखिए मैंने इसको निकाला और ये देखिए इसके अंदर काफी मिट्टी सी जमी हुई है। तो इसके लिए मैं इसको क्लीन कर लेता हूं। आप इसको अच्छे से प्रेशर से भी क्लीन कर सकते हैं। ये अच्छे से क्लीन हो गया है। और इसके बाद आप इसमें भी देख सकते हैं कुछ गंदगी ना हो, तो इसको भी ऐसे आप कर सकते हैं। और उसके बाद इसको आप वापस से लगा दीजिए। और मैं इसको भी वापस से लगा देता हूं। तो ये था फर्स्ट स्टेप। अब देखिए सेकंड स्टेप में क्या करना है। आप इसको खोलिए और इसके अंदर ये देखिए यहाँ पे एक फिल्टर लगा हुआ है LG में, इसको आप प्रेस करके निकाल लीजिए। अब ये देखिए इस फिल्टर में कुछ रेशे फंसे हुए हैं, अगर आपको दिख रहे होंगे तो ये देखिए ये रेशे हैं इसमें कुछ, हमको इनको क्लीन करना है। तो आप ये देखिए ये सारी गंदगी ये कपड़ों से निकल निकल के इसमें एडअप होता रहता है। और आप इसको ऐसे करके खोल लीजिए और ये देखिए इसके अंदर कितनी गंदगी जम चुकी है। ये देखिए क्या क्या जम गया है इसके अंदर, ये सारा आपके कपड़े और मिट्टी से ही लगा हुआ है। तो आप इसको ये देखिए कितना गंदगी निकली है इसमें। आप इसको भी पानी से अच्छे से क्लीन कर लीजिए। ये भी आपका हो गया। मैं इसको दोबारा लगा देता हूं।
तो ये इसमें दोबारा लग गया। अब देखिए जो तीसरा इसका फेज है वो है Tub Clean mode. तो Tub Clean mode में क्या है, देखिए मैं प्रोग्राम सेलेक्ट कर लेता हूँ एक बारी। अब ये नॉर्मल पे था, जेंटल, स्ट्रॉन्ग, ये देखिए अब यहाँ पे टब क्लीन है। और टब क्लीन करते ही ऑटोमेटिकली ये इसमें 2 घंटे दिखा रहा है। तो टब क्लीन में 2 घंटे लग सकते हैं या इससे थोड़ा ज्यादा टाइम भी लग सकता है। तो आपको ये क्लीनिंग करनी क्यों है, क्योंकि देखिए हर महीने या 2 महीने बाद हो सकता है आपकी वॉशिंग मशीन से इस एक स्मेल आने लग जाए, तो आप उस स्मेल को हटाने के लिए ये टब क्लीन करते हैं। तो इससे इनर और आउटर दोनों टब क्लीन हो जाते हैं। तो टब क्लीन में आपको एक और चीज भी यूज करनी होती है जो कि है ब्लीच, लेकिन आप इसको घर पे भी क्लीन कर सकते हैं। आप एक यूज कर सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूं एक चीज जो कि है vinegar. तो आप इसमें vinegar use करके इसको भी क्लीन कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैं वॉशिंग मशीन को पानी की टैप से अटैच कर लेता हूं और फिर दिखाता हूं कि इसको कैसे करना है। तो दोस्तों थर्ड स्टेप में हम इसमें यूज करेंगे Tub Clean mode. ये मैंने स्टार्ट किया और मैं प्रोग्राम से इसको Tub Clean mode में ले जाता हूं और उसके बाद मैं इसको स्टार्ट कर देता हूं और ये इसमें पानी आना शुरू हो चुका है। अब आप इसको खोलिए और इसमें आप थोड़ा सा vinegar डाल दीजिए, लगभग आधा कप। तो मैं इसमें vinegar डाल देता हूं और अब आप इसको चलने दीजिए। इसके बाद आप इसको बंद कर सकते हैं और ये देखिए ये अपने आप अब इसमें सारा काम होता रहेगा और ये इसको पूरा अच्छे से फुल भरेगा और उसके बाद इसका टब क्लीन होना शुरू होगा। तो दोस्तों अभी इसमें लगभग आधा घंटा बचा है और ये देखिए मशीन घूम रही है और इसने पूरा 10 तक पानी लिया है। तो ये इस वक्त फुल फिल्ड है और ये अभी घूम रही है, अभी आधा घंटा इसमें काफी बचा हुआ है। तो दोस्तों इससे सारा पानी निकल चुका है और अभी 13 मिनट बचे हैं और इसमें पानी दोबारा से फिल हो रहा है। ये देखिए 13 मिनट बचे हैं और ये सारा पानी यहाँ पे नीचे निकल चुका है। तो दोस्तों लास्ट 1 मिनट बचा है और सारा पानी जो है वो निकल चुका है इसमें से और ये घूमना भी अब बंद हो चुका है। तो दोस्तों आज हमने देखा कि हम अपने वॉशिंग मशीन में Tub Clean mode कैसे यूज कर सकते हैं। तो हमने इसके लिए देखा कि इसने पूरा 10 पॉइंट्स तक पानी लिया और लगभग 2 घंटे का इसने टाइम लिया। हमने पानी में थोड़ा सा vinegar भी डाल दिया ताकि जो भी इसकी बदबू है वो निकल जाए। ये तो किया हमने टब क्लीन के लिए। और दोस्तों हमने इसका होजे निकाल के इसको भी साफ किया और अंदर जो मैजिक फिल्टर है उसको भी साफ किया। देखिए ये खत्म हो गया है, इसने सायरन दे दिया है। तो अब आप इसको बंद कर सकते हैं। मैं बंद कर देता हूं।
तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।